आज Ramnavami का अवसर है। हमारे राष्ट्र की बुद्धि कृष्ण है और चरित्र Ram है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इस प्रकार का विषय वस्तु विश्लेषण ये आपने एक उदाहरण प्रस्तुत किया है जो कि हम सब के लिए अनुकरणीय है। इस संगोष्ठी में उपस्थित सभी का अभिनंदन और स्वागत। हमारे गुरुतुल्य आचार्य दीनबंधु जी ने हमको मन मस्तिष्क के लिए इतनी सामग्री दे दी है कि बहुत समय लगेगा इसको समझने में और इसका अर्थ निकालने में और इसको आधुनिक संदर्भ में प्रस्तुत करने का। अद्भुत है। समय सब लोगों की इच्छा है कि अब समाप्त हो, इसलिए मैं संक्षिप्त में दो तीन बात कहूँगा। पहली बात तो कि उन सभी रिसर्चर शोधार्थियों के लिए एक बहुत ही प्रमाणिक उदाहरण आपने प्रस्तुत किया है कि डिस्कोर्स एनालिसिस किस प्रकार से किया जाए। आजकल दुनिया में जो नैरेटिव बनता है उसका विश्लेषण करते हैं, ना केवल विश्वविद्यालयों में मगर जो बड़े-बड़े थिंक टैंक्स हैं वहाँ भी किया जाता है। और जो डिस्कोर्स एनालिसिस में जो टेक्स्ट है, जो शब्द प्रयोग किए और वो किस संदर्भ में प्रयोग किए, उसका सामाजिक संदर्भ क्या था, राजनीतिक संदर्भ क्या था, और क्यों किस प्रकार से किस शब्द को कब प्रयोग किया गया, किस काल में किया गया, किसके द्वारा उसको कहलवाया गया, ये आपने एक उदाहरण प्रस्तुत किया है जो कि हम सब के लिए अनुकरणीय है। दूसरा, एक शोध का एक बहुत आजकल प्रचलित एक विचार है, वो है मीडिया में और लिटरेचर में कंटेंट एनालिसिस, विश्व विषय वस्तु विश्लेषण। मुझे लगता है कि विषय वस्तु विश्लेषण जिस प्रकार से आपने किया है, मेरा उसमें थोड़ा अध्ययन रहा है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इस प्रकार का विषय वस्तु विश्लेषण क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों जो आपने किया है, कितनी बार Ram का शब्द प्रयोग हुआ, कितनी बार दाशरथी Ram शब्द का प्रयोग हुआ, ये सारा आपने अद्भुत किया है। हम सबको इससे सीखने की आवश्यकता है। ये तो आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, बहुत छोटे शब्द हैं मगर हम अभिभूत हैं और हमारे लिए सोचने समझने के लिए बहुत सामग्री आपने दी है हम सब के लिए। परंतु मेरे मन में एक प्रश्न उठ रहा था कि आज Ramnavami का अवसर है, समाज का एक वर्ग तो रामनवमी के महत्व को जानता है, उसकी चर्चा भी कर रहा है, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और सब भरे पड़े हैं, परंतु एक बड़ा वर्ग इससे बिल्कुल अछूता है। अगर आज की ट्रेंडिंग देखें, आज के व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम के कंटेंट को देखें, तो आप पाएंगे कि पूरा सनातनी वर्ग जो है, सनातनी जनसंख्या जो है, वो दो भागों में विभाजित है। एक जो Ram की चर्चा, Ram के बारे में सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, और एक जिनको आज के दिन Ram का कोई आभास भी नहीं है। मुझे लगता है कि इस सब का जो एक दार्शनिक या उसका व्यवहारिक पक्ष है, वो हमको आज की पीढ़ी के सामने रखने की आवश्यकता है कि जो आपने बखूबी किया है। आ, आज के संदर्भ में अगर देखें तो आपने शूर्पणखा की बात की। बहुत पहले मैंने एक लेख लिखा था जिसमें मैंने कहा था कि Ram ने लक्ष्मण के माध्यम से आतंकियों को ये एक मैसेज भेजा था कि आप समाज में उन्मुक्त व्यवहार नहीं कर सकते, और उसका जो मैसेज था वो जो उनका जो आतंकियों का चीफ रावण था उस तक वो मैसेज गया था। आज भी वैसा उसको अगर हम नई पीढ़ी के सामने इसको इस रूप में रखेंगे, आज हम रखते हैं कि हम कई बार Ram लक्ष्मण को जो फेमिनिस्ट वर्ग है दुनिया का, वो इसको उनको दोष भी देता हुआ दिखता है, परंतु इस रूप में रखेंगे तो मुझे लगता है कि नई पीढ़ी को समझ में आने वाला है। दूसरा, जब हम नई जनरेशन के सामने कुछ रोल मॉडल्स प्रस्तुत करने की बात करते हैं कि उनको किसका अनुसरण करना, किस प्रकार का अनुसरण करना, तो स्वामी अवधेशानंद जी की एक बात मुझे बहुत याद आती है और उन्होंने इस विषय को कई बार कहा। उन्होंने कहा कि हमारे राष्ट्र की बुद्धि कृष्ण है और चरित्र Ram है। अगर हम ये दो विषय अपने युवाओं और युवतियों के सामने बचपन से रखना शुरू करें, शिक्षा नीति का क्रियान्वयन प्रारंभ हो चुका है, उसमें हम किसी तरह से रामकृष्ण को के इस रूप को डाल सकें, इंटेलेक्चुअली हम कृष्ण को फॉलो करें और व्यक्तिगत रूप से हमारे जो व्यवहार के आधार बिंदु आधार बिंदु बने वो हमें Ram से मिले, इस प्रकार से करने की आवश्यकता है। दूसरा, कुछ वर्ष पूर्व एक ऐसा ही एनालिसिस हुआ था, वो मैं आज की विद्वत मंडली के सम्मुख रखना चाहता हूँ। उसमें इसकी व्याख्या एक और इसी प्रकार के कार्यक्रम में की जा सकती है। वो है कि रामायण में दो विचारधाराएं समानांतर चलती हैं, एक प्रारब्धवाद है और एक पुरुषार्थवाद है। और आज भी है ये, आज हम में से भी कुछ प्रारब्धवादी हैं और कुछ पुरुषार्थवादी हैं। प्रारब्धवाद में हमारे हम लोगों को सीखना पड़ेगा इससे। प्रारब्धवाद में हम देखते हैं कि जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हुआ वो ठीक है, जो कुछ हो रहा है वो भी ठीक है, और जो होगा वो भी देखा जाएगा। पुरुषार्थवाद में थोड़ा सा एक भिन्न मानसिकता बनती है। उसमें हम ये कहते हैं जो हुआ उसको मैंने देखा और समझा, उसको हमने उसका विश्लेषण किया, क्या उचित था क्या अनुचित था, उसका हमने विवेक बनाया। आज जो हो रहा है उसको भी हमको देखना है कि जो होना चाहिए उसके लिए हम करें, और जो कल को होना है वो ऐसे छोड़े ना कि जो होगा सो देखा जाएगा। कल को जो हम होना है उसका उपाय हम करें। अमृतकाल में ये मौका हमें मिला है। हम Bharat दो हज़ार सैंतालीस कैसा चाहते हैं, वो जैसा बन जाए वैसा नहीं, हम उसकी कल्पना करें, परम वैभव की कल्पना करें। हमारा Bharat परम वैभव में किस प्रकार से दिखेगा, उसकी सामाजिक रचना क्या होगी, उसकी अर्थव्यवस्था क्या होगी, उसकी सुरक्षा व्यवस्था क्या होगी, उसका इकोनॉमिक सिस्टम क्या होगा, उसकी कल्पनाएं करें और उसको बनाने का उपाय करें। ये हमें Ram सिखाते हैं, ये हमें कृष्ण सिखाते हैं, दोनों ही सिखाते हैं। महाभारत के युद्ध में पूरी प्लानिंग के साथ, प्री प्लानिंग के साथ कृष्ण ने सारा कार्य किया, Ram ने पूरा योजना बनाकर सारा किया। और एक अन्य बात जो बहुत सीखने वाली, जो मुझे लगता है, मैंने बचपन में इसके बारे में सोचना प्रारंभ किया था, अभी तक मैं उसके बारे में सोचता हूँ, वो ये है कि जब सीता का अपहरण हुआ तो Ram ने भरत को क्यों नहीं कहा कि सेना लेकर आओ और हम रावण पर आक्रमण करके तुम्हारी भाभी को छुड़वाएंगे। एक साधारण मंद बुद्धि बालक की एक प्रश्न जिज्ञासा थी। उसका उत्तर जब बाद में जब संघ के विभिन्न विमर्शों में बैठने को मिला तो पता लगा कि उद्देश्य तो जनमानस को संगठित करने का था, संग्रहण का था, लोक संग्रहण का था, और जो समाज के जो वर्ग समाज से छूटे हुए थे, टूटे हुए थे, उनको फिर से समाज के साथ जोड़ जोड़ना और उनमें आत्मविश्वास पैदा करना, चाहे वो बानर जाति के हों, रीछ जाति के हों या दूसरे कोई हों, उनको एकत्रित करना। मुझे लगता है कि Bharat Adhyayan Kendra और Heritage Society ऑफ इंडिया, इन्होंने जो ये आज का आयोजन किया और इसके लिए मुझे ऐसा आभास होता है कि एक नवाचारी काम और रेवोल्यूशनरी काम जो कि शायद Ram कृष्ण रामायण महाभारत के विमर्श को सम्मिलित रूप से समझकर और आधुनिक रामायण लिखने के लिए एक प्रेरित प्रेरणा करने का स्रोत बनेगा। इसके लिए अब माननीय अनंत अनंत आशुतोष जी, प्रोफेसर सदाशिव जी को और प्रोफेसर ज्ञानेंद्र जी को मैं आप सबकी ओर से और अपने निजी रूप से आपका आभारी हूँ। मुझे मुझे लगता है कि मैं सबसे अयोग्य व्यक्ति था इस विमर्श की अध्यक्षता करने के लिए। मैं तो अपने आप को बहुत, आप लोगों के साथ जब बैठता हूं तो बड़े हीन भाव से ग्रसित हो जाता हूं, क्योंकि जो अध्ययन आप लोगों के हैं वो मैं नहीं कर पाया हूं और उसके लिए मैं प्रयासरत भी हूं मगर नहीं कर पाता हूं, नहीं कर पाऊंगा ऐसा मुझे लगता है। फिर भी आपने मुझे ये अवसर दिया और इतना अचंभित करने वाला एक उद्बोधन दिया, उसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय Bharat.